गुर्ग्राम समेत हर्याना की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक अपडेट आप तक पहुँचें सबसे पहले आठ महिने से जादा का वक्त हो गया है कि सान लगतार आंदोलन कर रहा है दूसरी और इस मुद्दे पर राजनीती भी जम कर हो रही है हला कि एक तरफ सरकार इस अंदोलन का जिम्मेदार विपक्ष को बता रही है वही विपक्ष सरकार के अडियल रवये पर लगतार निशाना साधता रहा है फरिदाबाद के सेक्टर 55 में जेजेपी के कार्यकरताओं ने जिले की बैठक की और बैठक के दौरान विपक्ष पर जम कर निशाना साधा जेजेपी के राष्टी और पाध्यक्ष एवं फरिदाबाद प्रभारी अंतराम तमवर का कहना है कि किसानों की आड में विपक्ष राजनिती कर रहा है जबकि किसानों का कोई भी मुद्दा नहीं है शुरू के दौर में किसानों ने केवल MSP और दो अन्यमांग रखी थी जिनको सरकार ने उसी समय माल लिया था लेकिन बाद में इन मांगों को बढ़ाते चले गए विपक्ष अपनी राजनिती जमीन किसानों के माध्यम से तलाश करने में जुटा हुआ है में MSP खतम नहीं होनी चाहिए और में मंडी खतम नहीं होनी चाहिए अचली तो यह दो ही मकसद है इनके लिए सरकार त्यार है और पताना और उन्हें तो 14-15 हर बार मिटिंग हुई हर बार नहीं बात जोड़ के लिए तो मेरे ख्यालते तो किसान तक कम है और वो दूसरी प जर्नाइक जनता पार्टी सिरू से सामाजी शरूकारों से जुरी पार्टी रही है और जो सरकरी से बनाने जा रहे हैं और जो सकरी लेंगे उसके बाद में जर्नल जो सदेशे तावियान है वो चलाया जाएगा वही इस मौकी पर उनके साथ करमचारी प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्ष संजीव मंडोला ने भी विपक्ष को आड़े हातों लेते वे कहा कि विपक्ष किसानों के नाम पर राजनिती कर रहा है जबकि किसानों के सच्चे हितैशी दुश्यन चटाला है जेजेपी नेता हाजी करामत अली ने बताया कि आज उनके वरिष्ट नेता फरिदाबाद पहुँचे है और उन्होंने जो भी जन हितैशी नीतियों के बारे में उन्हें बताया है उनको वे घर-घर तक पहुँचाने का काम करेंगे फरिदाबाद से वी न्यूस के लिए मनूज सूर्यवन्शी के रिपोर्ट